एकदम आसान तरीके से मछली का सालन बनाएँगे। एक किलो मछली लिए हैं, उसमें नमक, नींबू का रस डालकर मैरिनेट करें थोड़ा सा। अच्छी तरह मिलाएँ और थोड़ी देर रख दें। अब एक मिक्सी जार में सौंफ, ज़ीरा, मेथी दाना, राई, अदरक, लहसुन, एक कटी हुई प्याज, करी पत्ता, नारियल, कोकोनट सब मिलाकर पीस लें, पानी डालकर अच्छी तरह बारीक पेस्ट बना लें। अब ऑयल डालें एक पैन में और उसमें पीसा हुआ मसाला डालें। थोड़ा पानी भी डाल दें उसमें। हल्दी, मिर्ची, धनिया, नमक, सब ड्राई मसाले जो सूखे मसाले डालकर अच्छी तरह भूनें। मसाले को अच्छी तरह तेल आने तक भूनें अच्छी तरह। उसमें कोकम डालें। कोकम ऑप्शन है, आप डालना चाहते हैं तो डालें, वरना मत मत डालें। कटी हुई कोतमीर डालें, अच्छी तरह मिक्स करें। मसालों को अच्छी तरह भूनें। अच्छा भून जाने के बाद पानी डालें अपनी ज़रूरत के मुताबिक, जितना पतला जितना गाढ़ा जैसा पसंद करते हो ग्रेवी खाना, वो हिसाब से पानी डालें। फिर थोड़ा बॉईल आने के बाद मछली के पीसेस को डालकर एक पाँच मिनट तक ढककर पकाएँ। अगर ज़्यादा खट्टा खाना पसंद करते हैं तो नींबू का रस डालें। ये आधा नींबू का रस है, आप डालना चाहे तो डालें वरना मत डालें। पाँच मिनट बॉईल आने के बाद सालन तैयार है। मज़ेदार machhikasalan तैयार है।
अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। रेसिपी देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you for watching.